सरकार लाई है विद्यार्थियों के लिए डिजिटल लाइबरी, बच्चों के उच्छल भविश्य के लिए बिहार सरकार है सदा अग्रसर और तयार कक्षा एक से कक्षा बारा तक के सभी पाठे पुस्तक पूरक सामगरी एवं विडियो अब शिक्षा विभाग बिहार सरकार द्वारा विच्षित पोर्टल पर है उपलग्द अध्यान सामगरी देखने के लिए bepclots.bihar.gov.in पर विजिट करें अथ्वा एंड्रोइड मुबाइल पर गूगल प्ले स्टोर से e-lots आप डाउनलोड करें शुक्षकों, अभी भावकों एवं बच्चों से अनुरोध है कि इस e-library का अधिक से अधिक लाब उठाएं और अपनी पढ़ाई जारी रखें हलो बच्चों, कैसे हैं आप? जैसा कि आपको पता है कि स्कूल बंध होने के कारण हम अपनी पढ़ाई दूरदर्शन के माध्यम से कर रहे हैं और हमारे लिए क्लास एक एवं दोग की पढ़ाई प्रति दिन दो फर तीन बजे से चार बजे तक शुरू हो चुकी है तो हमें क्या करना है कि रोजाना समय पर अपनी पेंसिल और कौपी के साथ मेरा दूरदर्शन मेरा विद्याले कारक्रम में शामिल होना है जहां हम नई नई चीजे सीखेंगे वह भी मन और अजग तरीके से तो तैयार है ना आप सर्थ आज हिंदी की क्लास में फिर खुलेगा कहानियों का खजाना और हम लोग देखेंगे एक कहानी जिसका नाम है नन्ही नन्ही बून्दे मेरी छट पर कूदें उसके बाद बारा खड़ी और शब्द खेल के माध्यम से हम लोग सीखेंगे नए नए शब्दों को फिर गनित की कक्षा में हम लोग डिंग डाउंग डिंग गेम के माध्यम से अंकों को और बेहतर धंग से जानेंगे तथा जोड चाट के माध्यम से हम लोग अंकों का जोड करेंगे फिर अंग्रेजी में एक राइम पढ़ेंगे जिसका नाम है Clap Your Hands और अंत में चलेंगे चिडिया घर और देखेंगे जूशो तो चलिए शुरू करते हैं आज की ख्लास थोड़ी सी मस्ती थोड़ी पढ़ाई के साथ बापू की कहानी जिसमें हम बात करेंगे महात्मा गांधी के जीवन के बारे में पिछली बार हमने ये जाना कि बापू की शादी जल्दी हो जाने की वज़े से उनकी एक साल की पढ़ाई बिगड़ गई बाद में उन्होंने कोब मैनद करी, पढ़ाई में उनका मन लगने लगा, लेकिन वयाम करने से वो बच्चते थे वयाम ना करने का नुकसान मोहन को उतना नहीं हुआ, पर एक दूसरी कमी की कीमत उन्होंने जीवन भर चुकाई और वो थी बिगडी हुई लिखावट, उन्हें ये गलत फैमी हो गई थी कि साफ सुथरे लिखाई का शिक्षा से कोई लिना देना नहीं है, बड़े होने के बाद गांधी जी ने अपनी घराब लिखावट सुधारने की कई बार कोशिश करी, लेकिन बच्पन के बिगडी प्रादत फिर ठीक नहीं होई, उनका लिखा हुआ पढ़ना मुश्किल होता था, जब दूसरों के मोधी के दानों जैसे साफ और सुन्दर अक्षर दिखते, तब गांधी जी को पच्टावा होता, वो कहते थे, खराब अक्षर अधूरी शिक्षा की निशानी मानी जानी हर एक नव्यूवक और नव्यूवती मेरे उधारन से सबक ले और समझे कि अच्छे अक्षर विद्या का आवशक अंग है। यह दोस्त दूर तक तेजी से दोड सकता था, उचा कूच सकता था, लंबा भी कूच सकता था, दिवार चड़ने में माहिर, खेल कूच में प्रवीन और सजाया पिटाई सहज ही से लेता था। मोहन का स्वभाव एकदम उल्टा, दरपो, शरीर से दुरबल, ना दोड़ते बनता, ना कूटते बनता, कोई डाड़ दे तो रो पड़ते, पिटाई सहना तो दूर की बाद। दोस यह सब जानता था। जो कमिया हमें अपने आप में दिखती हैं, उनी गुणों को हम दूसरों में खोचते हैं। मोहन अपने दोस से बहुत प्रभावित थे, दोनों ने स्टूडियों में जाकर के साथ में फोटो भी खिचवाई थी। मा, बड़े भाई और कस्तूर भाई ने मोहन को समझाने की खुब कोशिश की। वो कहते थे कि तुम खराब संगत में पढ़ गए हो, तुमें अपना ध्यान देना चाहिए। मोहन ने उन्हें भरुसा दिलाया, उन्हें बाद जमी नहीं, पर फिर भी उन्होंने मोहन पे विश्वास किया, वो जो चाहते थे, उसे करने दिया गया। पर सच तो ये था कि मोहन अपने दोस्त के समोहन में थे, जो समोहन कई साल तक चला। उनका दोस्त कहता, हमारे बहुत से अध्यापक छिप कर मास खाते हैं, और शराब भी पीते हैं, राज़कोट के बहुत से नामी गिरामी लोग भी, और हमारे विद्धाले के कई चात्र भी, इसलिए तो हम लोग कमजोर हैं, क्योंकि हम मास नहीं खाते, अंग्रेज मास खा लगा था कि यही समात सुधार है, मोहन का परिवार एकदम पक्का वैश्टम, शाकहारी था, पर उनका मजला भाई करसंदास तो पहले से ही दोस्त के प्रभाव में मास खाने लगा था, उनका दोस्त कहता, मुझे देखो, मैं मास खाता हूं, तुमारा भाई भी खाता है, ह हिम्मत वाले हैं, हमें किसी का डर नहीं लगता, मोहन भी अपने दोस्त के जैसे नीडर और बल्वान बना चाहते थे, देश को आजाब तो करवाना ही था, समासुधार भी तो करना था, सो एक दिन दोनों चुपके से नदी किनारे वीरानी में चले गए, दोस्त ही सारा समा लेकर आया था और उसी ने मास पकाया, मोहन ने पहले कभी मास दिखा तक नहीं था, उसके घर में किसी को ये बात पता नहीं थी, मास का स्वान मोहन को चमणी जैसा लगा, उन्हें उल्टी आने लगी, तो थोड़ा सका के छोड़ दिया, उस रात बहुत तकलीफ हुई, ज कि मास खाना जरूरी है, दोस्त आसानी से हार मानने वाला नहीं था, वो तरह तरह के पकवानों में मास मिला देता, तकी मोहन को भाज आए, यह सरकारी डाक बंगले में होता, जहांके बावर्ची को उसने पटा रखा था, ये सब साल भर तक चला, कोई 5-6 बार मोहन ने चो कोड़ी भी नहीं होती थी, जब ऐसी दावत खाकर मोहन घर लोटते, तब भूकी नहीं बचती, तो वो घर में जूट बोलते, माँ पूछती कि खाना क्यों नहीं खा रहे, तो मोहन कहते, भूक नहीं है, पेट में गड़बड है, पर वो सोचते कि मैं ऐसे घर में कब तक धोका देता रहूंगा, घर में जूट बोलना उन्हें खराब लगता, इसलिए मास खाने का अभ्यास उन्होंने टाल दिया, और फिर सदा ही शाकाहरी रहे, लेकिन इस दोस्त का साथ और समय चला, कस्तूर बाई के बारे में भी इस दोस्त ने मोहन के कान भरे, वे अपनी पतनी पर बेवजा शक करने लगे, कस्तूर बाई के पास मोहन की बदसलू की सहने के अलावा कोई चारा नहीं था, मोहन के लिए दोस्ती कई तरह से भागय का कारण बन चुकी थी, वे इससे तभी छूटे, जब उन्होंने अपने दोस्त को कुछ ऐसी खराब हरकते करते द हेलो बच्चो, थोड़ी सी मस्ती और थोड़ी पढ़ाई के इस एपिसोड में आप सभी का स्वागत है, मैं आशा करती हूँ कि ये एपिसोड बच्चे अपने माता-पिता, अपने भाई-बेहन और अपने परिवार वालों के साथ देख रहे होंगे, क्यों? क्योंकि हमार आशो तो घंटे भर में खतम हो जाएगा, पर घर पर मस्ती और पढ़ाई सब मिल कर करते रहेंगे, तो बहुत मजाएगा, क्यों? क्या गहते हैं? चलिए, शुरू करते हैं सबसे पहले हम सुनेंगे एक कहानी, और उसके बाद हम खेलेंगे कुछ अक्षरों के खेल, तो आप तयार हैं? चलिए, सुनते हैं एक कहानी बिट्टू, क्या कर रही हो? हाँ काका, काकी के काम में हाथ बटा रही हूँ क्या बात है बिट्टिया, आज बहुत मदद कर रही हो अपने काकी की आपको तो चौपाल लगाने से फुर्सत है नहीं, बिट्टू ही है मेरी मदद के लिए देखा बिट्टू, तमारी काकी बहुत जल्दी नाराज हो जाती है आजकल यही है, चौपाल पर बैठो और दुनिया की खबर जुटाओ अरे हाँ हाँ, वो भी तो जरूरी है देश दुनिया में क्या हो रहा है, इसका पता भी तो रहना चाहिए आप इसी सब में लगे रहिए, पता भी है, बिट्टू ने बहुत बढ़िया कवीता सुनाई है मुझे अच्छा, तो बिट्टू मुझे भी सुनाओ क्यों नहीं, आभी सुनिये करते छपक छाईया, आओ भीगे भाईया करते छपक छाईया, आओ भीगे भाईया नन्ही नन्ही बूंदे, मेरी छत पे कूदे करते छपक छाईया, चाता ले लो भाईया करते छपक छाईया, पैर फिसल गया भाईया नन्ही नन्ही बूंदे, मेरी छत पे कूदे करते छपक छाईया, कमर तूट गई भाईया करते छपक छाईया, कमर तूट गई भाईया नन्ही नन्ही बूंदे, मेरी छत पे कूदे नन्ही नन्ही बूंदे, मेरी छत पे कूदे नन्ही नन्ही बूंदे, मेरी छत पे कूदे तुम्हारी काकी भी तुम्हारी तरह अच्छा गालेती है अब तो बरसात का भी मौसम आ गया है हमारे बिट्टू भी ननी ननी बूंदे इसके साथ छट पर कुदेगी हाँ काका, मुझे तो बारिश में भीगना, उचलना, कुदना बहुत अच्छा लगता है हाँ बिट्टो, इस गीत को सुनकर मुझे अपने बचपन की याद आ गई पता है, जब मैं छोटी थी, तो मैं भी बारिश में खूब भीगती थी अपनी सहेलियों के साथ बारिश में उचलती कूदती रहती थी तुम्हारे नाना मुझे ढूंडने आते थे, लेकिन मैं चुप जाती थी मैं जब नहीं मिलती थी, तो नाना परिशान हो जाते थे तब नानी मुझे बुलाने आती थी, और एक बार में ही मुझे ढूंड लेती थी और कहती थी, जब देखो तब ये लड़की खेलती रहती है वाह काकी, आपने तो बारिश का भरपूर मजा लिया है अच्छा अच्छा बिट्टू, अब एक खेल हो जाए काका, आपने तो मेरे मुझे बात चीन ली, आप कोई नया खेल करवाईए हाँ बिट्टू, तुम्हारे काका को बहुत खेल आते हैं यही खेल करवाएंगे, और हम सब तो खेलेंगे ठीक है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, चलिए देखते हैं आज की पहेली, बुझो तो जाने फूल भी हूँ, फल भी हूँ मैं हूँ मैं एक मिठाई, कौन हूँ मैं भाई, पहचानो मैं कौन मुझे तो यह खेल बहुत अच्छा लगा, मैं जब छोटी थी तब बिट्टू की नानी रात को सोते समय पूछती थी इसका मतलब काकी को बूझने और बुझाने में मज़ा आता है, है न काका? बिल्कुल सही कहा बिट्टू काकी, अब काका से एक सवाल पूछी लीजिए, नहीं तो आपकी तारीफ में चार चान लगा देंगे सही कह रही हो बिट्टू, अब तुम्हारे काका से एक सवाल बूझने वाला पूछी लेती हूँ क्यों बिट्टू के काका तयार हैं आप मैं तो कब से तयार हूँ तुम केवल सवाल पूछो जवाब देने से मैं पीछे बिल्कुल नहीं हटूँगा बहुत खुब काका तो लीजिये सवाल कौम सी चीज है जिसे खाने के लिए खरीदते हैं लेकिन उसे खाते नहीं लगाईए जरा दिमाग और बताईए जवाब हम काकी आपने तो बहुत आसाल सवाल पूछ दिया तो बताईए काका तुम्हारी काकी पूछ रही हैं तो बताना ही पड़ेगा तो इसका जवाब होगा हम अभी बताते हैं खाने के लिए खरीदते हैं लेकिन उसे खाते नहीं है न तो तो इसका जवाब होगा हरी लोकी आपकी हिसाब से यही जवाब है लेकिन लोकी को खरीदते हैं हाँ उसे कच्चा तो नहीं खा सकते फिर भी पका के तो खाते हैं इसका मतलब कापा का जवाब गलत है। बिट्टू, तुम को शिश करो। हाँ मॉसी, मुझे समझ में आ गया कि इसका जवाब क्या होगा। तो बताओ। हमारे किचिन में ऐसी चीज है, साल में इत्योहार आता है, उस खास दिन में लोग ज़ादा खरीदते हैं, हाँ, बाकी दिनों में भी खरीदते हैं, वह चीज सालो साल चलती है। बिट्टू, रुको रुको, मैं समझ गया, अब बताता हूँ तुम्हारी काकी को, इसका जवाब है प्लेट। बिट्टू ने आपकी मदद की, तभी आपने जवाब बताया। कुछ भी हो, जवाब तो हमी ने दिया है। बिल्कुल काका। बिट्टू की काकी, अब तुम्हारी बारी है। ठीक है, मैं कहां पीछे हटने वाली हूँ, पूछिये। लोहा खीचू ऐसी ताकत है, पर रबर मुझे हराता है। कोई सुई मैं पा लेता हूँ, मेरा खेद निराला है। अब बिट्टू की काकी, इस पहली को बूझ हो तो जानू। आपकी पहली को मैं बूझ गई। इसका जवाब है चुम्बक। अरे, इतना जल्दी जान गई। कमाल है। वाह काकी, आपने तो एक ही बार में काका को जवाब दे दिया। वैसे काकी, आपने इतनी जल्दी कैसे बता दिया। बिट्टू, ऐसा था ना, जब मैं छोटी थी, तब खराब रेडियो के स्पीकर से चुम्बक निकाल लेती थी। उस चुम्बक को लोहे से चिपकाती थी। ऐसा करने में मुझे बड़ा मजा आता था। तब ही तो फट्टाक से जवाब दिया। बूझने और बुझाने में दिमाग लगता है। तो अब एकदम आसान सा खेल खेलते हैं। क्यों काका, आप तेयार हैं? बिल्कुल बिट्टू, तुमारे काका बिल्कुल तेयार हैं। लेकिन अपने काकी से तो पूझ लो, मैं भी आप से कम थोड़े ना हूँ, मैं भी खेलूँगी और जवाब भी दूँगी। बहुत बड़िया, तो फिर एक खेल देखते हैं। तो आईए, खेल शुरू करते हैं, बारक खड़ी का। आप तो ये खेल खेल चुके हैं, पहले भी, कई बार, तो आप तो जानते हैं इस खेल में क्या करना हैं। तो चलिए, खेल शुरू करते हैं। तो आज कौनसी बारक खड़ी का खेल खेले हैं। जो देखते हैं। आप तूट जाएगा, देखना। तो आप जमाना हैं, तो देखते हैं, जो के बाद बचो। हुम्, सही कहा, जा, अब जा कहा हैं, जरह ढूरना पड़ेगा, ढूरना पड़ेगा, ढूरना पड़ेगा, यह रहा ज़ा। उसके बाद क्या आएगा, जी, नहीं, नहीं, जी। हाह, यह वाला। बाई तरफ से मात्रा है, ध्यान से देखी इसको, और ये है दाई तरफ से, काका ने और काकी ने बताया था न, वैसे ही, अब जू, ये है, उसके बाद आना है जू, तो ये है बाई तरफ, ये ही आएगा, जू, देखा, अब जू के बाद, क्या आएगा, क्या आएगा, बिल कुल सही जे तो ये रहा जे इसे पहुंचा देती मैं अपनी जगह अब जय ये रहा जय अब इसको पहुंचाना है यहां एक ही बचा है आखरी कौन सा है ये कौन सा है कौन सा है ये जो है सुनके देखें क्या यही जो है एक डंडा और एक उपर मात्रा जो है ये जो है देखा रा तैंक यू अरे वह यह खेल खेल कर तो बहुत ही मज़ा आया मैंने जहकी और फाकी दोनों की बारा खड़ी खेली बड़ा वाज आया इजे फिर कभी खेलूंगी और दूसरे अक्षरों के साथ काकी इस खेल के बारे में बताईए अब ये ना कहना कि बचपन में खेला था देखो बिट्टू बारा खड़ी के खेल बचपन में ही बहुत खेले जाते हैं इसके बारे में जरूर बताऊंगी हाँ बिट तू ये खेल स्कूल में ही खेला था ये खेल तो मेरी भी क्लास में होता है और हाँ इसकी मदद से मिला मिला कर शब्द पढ़ना सीखते हैं पढ़ने के साथ साथ हमारी जुबान भी काम करती है ऐसे में हम शुद बोलना सीखते हैं और पढ़ते भी हैं आप म की बाराखड़ी सुनाईए अरे ये तो बहुत आसान है तो सुनो म की बाराखड़ी म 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 देखा पढ़ लिया ना मैंने बहुत बढ़िया काका लेकिन आप एक दो जगे भूल रहे हैं देख लिया अपने काका को पता नहीं स्कूल जाते थे या रास्ते से ही घर लोट कर आ जाते थे मैंने तो सही पढ़ा था अब थोड़ी मोडी गलती तो हो ही जाती है इसमें स्कूल जाने या न जाने की बात कहां से आ गई बिट्टू तुम ही पढ़कर सुना दो तो मैं सुना रही हूँ लेकिन टीवी देख रहे बच्चे भी मेरे साथ म की बारा खड़ी बोलिये तो शुरू करूँ म, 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 शाबाश बिट्टू पूरी लाइम वो भी सही सही बहुत बढ़िया काकी, अब दूसरा खेल अब रहने दो बिट्टू, आज बहुत खेल हो गए अब बिट्टू कह रही है, तो एक खेल और खेल लेते हैं आप तो ऐसे कह रहे हैं, जैसे बिट्टू को आप ही मानते हैं, मैं नहीं अरे बिट्टू की काखी अब बिट्टू का मन हो रहा है तो खेल लो मेरा भी मन तो है थोड़ा पहुत इसमें मानने या ना मानने वाली बात तो है नहीं आप लोग तो मौका पाते ही नोग जुक करने लगते हैं तो सबसे पहले एक खेल देखते हैं बिलकुल बिट्टू तो आईए खेल शुरू करते हैं शब्द खेल इस खेल में आपको क्या करना है इस खेल में आपको शब्दों की आवाज आईगी और वो लिखा हुआ कहा है ये आपको पहचानना है तो है ना तन तो चलिए खेल शुरू करते हैं खोट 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 च्छ थ ये रहा बंद ये रहा बंद ये रहा बंद कि अरे मेरी तो तक्करों गई तो ये रहा बंद ये रहा तो यी रहा राधिब ये रहा जाग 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 यह रहा जाग लिक यह रहा लिक धन्दा धन्धा पीछे है धा धन्धा ध्यान से बिट्टू यह रहा यह रहा हाँ बुध्ध सब धा पे ही है बुध्ध बुध्ध हाँ यह है फटी फटी यह तो मैंने यह रहा अरे यह वाली मात्रा होती है अरे हमेशा गड़ पर करती हूं पूरा पूरा नहीं पूरा शायद पूरा नहीं बीच वाला ही है अरे वाह इस बार मैंने 45 अंख पाए हैं तीसी बार में ही कम से कम मैंने सबसे जादा अंख पाए हैं वाह बिट्टू इस खेल में तो बहुत मज़ा आया अरे पहले क्यों नहीं बताया कि मज़ेदार खेल है वरना तुम्हारे काका को मना क्यूं करती आपको इतना अच्छा लगा तो काका को भी बहुत मज़ाया होगा हाँ बिट्टू बहुत ही बढ़िया खेल है काका इस खेल में क्या था देखो बिटिया तीन शब्द वाले कार चलाते थे जो शब्द बोला जा रहा था उसे सही शब्द वाले कार को किलिक करना था जब किलिक होता है तो कार आगे निकल जाती है और बाकी कार पीछे रह जाती है जब गलत होता है तो कार का एक्स्टिडेंट हो जाता था वह काकी आपने भी बहुत ध्यान से देखा है अरे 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 देखिए घर में किस चीज के आवाज आ रही है कहां आवाज आ रही है अरे बिट्टू ये तो चुहे की आवाज है ये घर में चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू-चू वान प्रेडना! तफ़पड़! बांसर! बंदर बच्छा खेल में मज़ा आया तो कैसे रहा ये खेल वाह काका एकदम मज़ेदार खेल है मुझे ऐसे खेल केलना बहुत पसंद है बिट्टू की काकी तुम बताओ इस खेल के बारे में अब बिट्टू को पसंद आ गई तो मुझे भी पसंद है काका ये खेल तो जानवरों की आवाज निकालने वाला खेल है सही कहा बिट्टू, क्या तुम मुझे बिल्ली की आवाज निकाल कर सुना सकती हो, बिट्टू हमारी बड़ी होश यार है, अभी सुना देगी, हाँ, ये मुझे आता है काका, बिल्ली की आवाज, अभी सुनाती हूँ, मियाओ, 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 शाबाश बिट्टू शाबाश बिट्टू के काका आप एक जानवर की आवाज निकाल पाएंगे क्यों नहीं बिल्कुल निकाल पाऊंगा अब रहने भी दीजिये आप नहीं निकाल पाएंगे काकी पहले जानवर का नाम तो बताईए पहले से ही काका को हारा हुआ मान रही है हो सकता है काका को उस जनवर की आवाज निकालना आती हो ठीक है बिट्टू, तुम कह रही हो तो पूछने हैं तुम्हारे काका से आप गधे की आवाज निकाल कर बताईए क्या कहा? गधे की आवाज? हाँ गधे की आवाज कोई दिक्कत है क्या नहीं मुझे कोई दिक्कत नहीं है अभी निकाल लेते हैं गधे की आवाज तो गधे की आवाज हुई धेचून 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 वा, भई, वा, आपने क्या गधी की आवाज निकाली है, आज तो बिट्टू को भी बहुत मजा आया होगा क्यों बिट्टू है, हां काकी, आज तो बहुत ही मजा आया खिलने में, अब मैं अपना होमवर्क पूरा करने जा रहे हूँ ठीक है बिट्टू, मैं भी चला अपने चौपाल पर जोअने जोँ एकता हो. olacak WHY? प्स्री आंप पर छात प्सर kidnapped कि में आइसाओ से तुटार बार समय का नगना हुआके समय का अपाइके समय के वहांके साथ कि में आदे का नग टुटार बार समय को 흡़िए कि में एको आदे का इस वाँ आप लोगों ने कहानी सुनी और फिर कुछ अक्षरों के खेल भी खेल लिये मतलब आज तो बहुत खुछ सीख लिया नहीं, चलिए आप आगे भढ़ते हैं और नई चीज़े सीखते हैं आगे हम क्या करेंगे? आगे हम पढ़ेंगे गनित डढ़ने वाली बात नहीं है, गनित बहुत आसान होती है अगर खेल खेल में हसी मजाग में सीखे तो तो चलिए सीखते हैं गनित खेल खेल में हसी मजाग में थोड़ी सी मस्ती थोड़ी पढ़ाई के साथ हेलो विध्या, हेलो विजय और हेलो मेरे प्यारे दोस्तों आज विध्या और विजय हमें दिखाने जा रहे हैं कि दस्वे भाग में कैसे गिने या दहाईयों को कैसे गिनते हैं तयार? चलिए शुरू करते हैं विद्या, कि आप हमें दिखा सकते हैं कि दस्वे भाग में गिंती करने के लिए क्या इस्तेमाल कर रहे हो आप? ओह, यह है एक छोटी सी ट्रेन की तरह लग रही है तो आज हम खिलोनका उप्योग करके दस्वे भाग में गिंती करने जा रहे हैं और जानेंगे कि कैसे गिनते हैं विध्या क्या आप दस नीली ट्रेनों का एक समूँ बना सकते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँट, छे, साथ, आठ, नो, दस तो यह दस नीली ट्रेनों का एक समूँ है अब विध्या क्या आप दस पीली गाड़ियों का एक और समूँ बना सकते हैं तो अब हमारे पास दस नीली और दस पीली ट्रेनों का एक समूँ है चलो हम गिनकर दिखते हैं कि हमारे पास अब कितनी ट्रेने हुई पहले से हमारे पास हैं यह दस ट्रेन और अब तो देखिए यदि हम केवल नीली गाड़ियों का समूह लेते हैं तो हमारे पास ये 10 होती है और यदि हम पीली और नीली रंकी दोनों रंकी गाड़ियों का समूह लेते हैं तो 20 तो विद्या क्या अब आप 10 हरी गाड़ियों का एक समूह लेंगे बहुत अच्छे तो पहले हमारे पास 20 ट्रेने थी और 10 और मिल गई हैं तो अब कितनी हुई चलो बताओ चलो गिनते हैं हमारे पास अब 30 ट्रेने हैं इसलिए यदि हम केवल नीले गाड़ियों के समूह को लेते हैं तो हमारे पास 10 होती हैं और यदि हम पीले और नीले रंकी गाड़ियों के समूह को लेते हैं तो हमारे पास 20 हैं और यदि सभी तीनों गाड़ियों के समूह को ले लें तो अब हमारे पास 30 ट्रेने हैं तो विजय क्या अब आप टेबल पर 10 लाल गाड़ियों का एक समूह बनाओगी बहुत अच्छे तो अब हमारे पास 10, 20 और ये 30 और ये रही 40 ट्रेने हैं इसी तरह से विजय क्या आप अब 10 काली गाड़ियों का एक और समूह ले सकते हैं वेरी गुड तो अब हमारे पास कुल कितनी ट्रेने हैं देखे, 10, 20, 30, 40 और पूरी 50 ट्रेने हैं क्या अब हम प्रेनों के और अधिक समूह बना सकते हैं? चलो बना कर देखते हैं यहां हमारे पास गाड़ियों के 5 और नए समूह हैं तो सभी समूह में कितनी कितनी ट्रेने हैं देखो हां सभी समूह में 10-10 ट्रेने हैं तो ट्रेनों के समूह की गिंती शुरू करें चलो शुरू करते हैं 10, 20, 30, 40, 50 और फिर यह 60, 70, 80, 90 और यह पूरे 100 तो इसका मतलब है कि हमारे पास 100 रेने हैं क्या आपने देखा कि इस बार गिंती करते समय हमने क्या किया वही तरीका अपनाया जैसे पहले आमतर पर लोग करते हैं जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे ऐसा किया क्या नहीं, हमने उस तरीके से नहीं गिना हमने दस में भाग में गिना हम हर बार पिछली संख्या में दस जोडते हैं तो क्या विद्या और विजय आपके साथ एक बार फिर से दस में भाग में गिंती करने की कोशिश करें चलो करते हैं 10, 20, 30, 40, 40, 60, 70, 80, 90, 100 Very good Thank you Vijay और Vidya आप लोगों ने 10 में भाग में गिंती करने में हमारी बहुत मदद की है तो इसी तरहां 10 में भाग में गिंती करते रहिएगा और सीखते रहिएगा ठीक है? हम फिर मिलेंगे अल विदा दोस्तों इस खेल का नाम है Ding-Dang-Ding इसमें कुछ तितलियां हैं, कुछ पक्षी हैं, कुछ शेर हैं, कुछ बंदर हैं और बड़े सारे हैं आपको गिनके बताना है ये कितने हैं ठीक है? चलिए ये खेल चालू करते हैं और मुझे बताईएगा कि हमारे पास कितने पक्षी जानवर है ओ ये तो पक्षी नहीं लग रहे हैं ये क्या है ये हेलिकॉप्टर है ये इनसान की बनाई हुई मशीन है जो हवा में उड़ती है चलिए देखते हैं कि कितने हेलिकॉप्टर है आसमान में एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ चलिए आठ हेलिकॉप्टर मुझे बताईए नीचे दिये गए अंकों में आठ खिदर लिखा है ये वाला ना क्लिक कर देते हैं शाबाश अरे वाल ये तो समंदर का सीन लग रहा है इस समंदर में स्टार फिश है ये मचली ये तरह की मचली होती है और ये मचली समंदर में रहती है सारे जैसी दिख रही है ना इसलिए इसको स्टार फिश कहते हैं स्टार यानी तारा और फिश यानी मचली चलिए बताइए कित्ती स्टारफिश है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ यहाँ पे साथ स्टारफिश है आप बताइए नीचे दिये गए अंकों में साथ किधर आ रहा है ये वाला आपने बहुत अच्छा जवाब दिया आसमान में अब अंधीरा हो गया और तारे टिम्टिमा रही है बताइए कितने तारे है एक, दो, तीन, चार चार तारे है चार पे क्लिक कर देते है अरे फिर से तारे आ गए दोस्तों आपने कभी आसमान में तारे गिनने की कोशिश की है कितने तारे देखते हैं आज पक्का शाम को आस्मान में तारे गिनने की कोशिश करिएगा और मुझे बताईएगा कि आपने को कितने तारे मिले फिल्हाल के लिए इस चित्र में कितने तारे दिये हुएं ये देखते हैं इस चित्र में 1, 2, 3, 4, 5 5 तारे दिये हूं है 5 पे क्लिक कर देती है मैने खाता ना पक्षी गिलेंगे हम आगे पक्षी चलिए अब पक्षी गिनए पहले आप गिने फिर मैं गिनती है गिन लिया देखते हैं किते पक्षी है 1, 2, 3, 4, 5, 6 वे, साथ, आठ, नौ, दस, दस पक्षी, बताईए दस नंबर किधर लिखा है, सही पैचाना, दस नंबर सबसे पहले लिखा है, इस बगीचे में तितलिया है, बताईए कितनी तितलिया है, ये तो आपको तुरंट आजाना चाहिए, हाँ, इस बगीचे में दो तितलिया है, एक, दो, दो तितलियां, चलिए दो नमबर पर क्लिक कर दे, एक दो सरी है, आज लगता है आसमान में बादल है, एक ही तारा दिख रहा है, बागी तारे दिखी नहीं रहे, चलिए, एक तारे पर क्लिक कर दे, फिर से तारे, मगर अब पिछली बार से जादा है, कितने तारे ह यह एक दो तीन तारे टिम्टिम आते हुए कितने अच्छे लगता है ना एक तो तीन चार पांच छे छे तारे अब आ गई मचलियां पड़ी रंगीन मचलियां हैं इसमें से कौनसी मचली आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई मुझे तो यह लाल वाली अच्छी लग रही है पर हमें गिननी तो सभी पड़ेंगी ऐसा नहीं कि सिर्फ लाल गिनी सारी गिनिया और मुझे बताईए कि कितने मचलियां है गिन लिया चड़िये अब साथ में गिनते हैं दुबारा गिनियेगा मेरे साथ एक दो तीन चार पा 5 6 7 8 9 ठीक है रहीं हमने सात में मिलकर गिना है कि यहां पे 9 मचलियां है अब हमें नीचे नौ नंबर पर क्लिक करना होगा बताइए नौ नमबर किधर लिखा है यह च्छे यह साथ यह तीन यह दस यह एक यह आठ यह नौ चले नौ पे क्लिक कर दे अरे आज का खेल तो यहीं कतम हो गया बड़ा मजा आया मुझे गिनने में आपने घर की और चीज़े गिनी अभी तक नहीं गिनी चलिए फिर सबसे पहले आप गिनिए कि आपके घर में कित्ती खिड़की है और फिर आप गिनिएगा कि आपके घर में कित्ती चम्मच है और कित्ती गटोरी, ठीक है गिनकर इसका जवाब अपने मातामिता को जरूर बताईएगा हलो दूस्तों कैसे हैं आप आईए आज हम एक बार फिर इस चार्ट के माध्यम से जोड करके देखते हैं इस बार हम सबसे बाइब कॉलम और सबसे उपरी पंती में तीन का जोड करते हैं तो शुरू करते हैं सबसे पहले 1 जोड तीन बराबर 4 दो जोड तीन बराबर पाच और यह देखे तीन जोड तीन बराबर छै चार जोड तीन बराबर साथ पाच जोड तीन कहां मिल रहा है जी हां पाँच जोड तीन बराबर आज चै जोड तीन बराबर नो साथ जोड तीन बराबर दस आट जोड तीन बराबर ग्यारह नो जोड तीन यह कहां बार रह और दस जोड तीन बराबर ते रह वरी गुड ऐसे ही आप भी चार्ट के माध्यम से जरूर पढ़िएगा आज हम दिन के चार भागों के बारे में सीखेंगे क्या आप दिन के इन चार पार्ट के बारे में सीखने को तयार हो गुड मॉनिंग मॉनिंग से आपके दिन की शुरुवात होती है आप दिन में कितने बज़े उठते हैं? और आपके घर में सबसे पहले कौन उठता है? आप, आपकी मम्मी या आपके पापा? जब मैं छोटा था तो मैं साथ बज़े उठता था और आप कितने बज़े उठते हैं? और उठने के बाद हम लोग क्या-क्या चीज़े करते हैं? सबसे पहला काम हम लोग ब्रश करते हैं ब्रश करने से हमारे दातों में क्याविटीज नहीं होती हमारे दात और हमारे मसूडे स्ट्रॉंग रहते हैं हमें रोज ब्रश करना चाहिए ब्रश करने के बाद हम लोग नहाते हैं नहाने से हमें फ्रेश फील होता है हम दिन के लिए तयार हो जाते हैं ब्रश कर लिया नहा लिए उसके बाद हम लोग प्रेक्फस्ट करते हैं breakfast दिन का सबसे important meal होता है मेरा favorite breakfast जब मैं छोटा था तो eggs और toast था आपका क्या है breakfast करने के बाद हम लोग school के लिए तयार होते हैं और school के लिए निकल जाते हैं दिन के बाद आती है afternoon क्या कोई बता सकता है दिन की किस पार्ट को हम लोग afternoon कहते हैं जब sun अपने brightest पर होता है यानि की लगभग 12 बचे धूप सबसे तेज होती है उस समय को हम लोग afternoon कहते हैं कभी-कभी धूप इतनी तेज होती है कि हमें धूप का चश्मा लगाना पड़ता है यानि की sun glasses लगाने पड़ते हैं अब afternoon में हम लोग क्या-क्या चीजे करते हैं हम लोग अपने दोस्तों से मिलते हैं और खुब सारी मस्ती करते हैं खुब सारी नई चीजे सीखते हैं हम लोग कुछ-कुछ नई चीजे बनाते भी हैं जैसे painting करते हैं, sketching करते हैं और हम लोग खाना खाते हैं दिल धनले के बाद आती है शाम यानि की good evening क्या आप बता सकते हैं शाम कब होती है जब सूरज धल जाता है 6 बजे के आसपस और सब लोगों के घर आने का टाइम हो जाता है उस समय को शाम कहते है मेरे हिसाब से शाम दिन का सबसे मज़दार टाइम होता है क्यों क्या क्या करते हैं हम लोग शाम को शाम को हम लोग दोस्तों के साथ खेलते हैं वैसे आप लोग क्या क्या खेलते हैं शाम को खोखो, पकड़ा-पकड़ी, फुटबॉल, क्रिकेट, हाइड़न सीक दोस्तों के साथ खेलने के बाद हम लोग अपने घर जाते हैं और सबसे पहला काम घर जाकर हम लोग अपने दिन का homework खतम करते हैं स्कूल में जो भी homework मिला होता है वो रोज उसी दिन खतम कर देना चाहिए homework करने के बाद आता है favorite time of the day कुछ लोगों का जैसे की मेरा टीवी टाइम, आप टीवी पे क्या-क्या देखते हैं, काटून, मुवी, स्पोर्ट्स, और अपने भाई-बेहन के साथ देखते हैं, अपनी मम्मी के साथ देखते हैं, मुझे बहुत मजा आता था टीवी देखने में, शाम के बाद आता है नाइट, गुड़ नाइट यानि हम लोग क्या-क्या चीज़े करते हैं, हम लोग एक दूसरे को अपने दिन के बारे में बताते हैं, आप बताते हैं कि आपने दोस्तों के साथ क्या खेला, आज क्या खाया, होमवक में क्या मिला था, उसमें से कितना कंप्लीट हो गया, अपने पेरेंट्स के दिन के बारे मे पुछते हैं उनका काम कैसा रहा और और क्या करते हैं हम लोग रात को हम लोग डिनर करते हैं यानि की रात का खाना खाते हैं और कुछ बचा क्या हम लोग अपना बैग यानि की बस्ता आरेंज करते हैं कल के स्कूल के लिए इसके बाद एक important चीज़ सोने से पहले हम अपने द तो दोस्तों, आज हमने दिन के चार भागों के बारे में सीखा. Morning, Afternoon, Evening and Night. आप भी लिस्ट पनाईए कि दिन की किस भाग में आप क्या करते हैं? क्या आपकी लिस्ट आपके दोस्तों से अलग है? दोस्तों, आज की राइम का नाम है Clap Your Hands. इस वीडियो का उत्पादन किया है प्रथम InfoTech Foundation ने. चलतों फिर बिना वक्त कवाए देखते हैं और सुनते हैं इस मज़िदार राइम को. चलतों टिलने हैं आपके आल दोची कोमोची में डज कोईर बिद्नो का उत्राइम में emotional आपके दोस्तों खिन्पery, को रिविदा शाहिं हैं आपके दोस्तों और स्वा व्याँ आपके, इस करें दुतिम आपके. Turn around, turn around, listen to the music and turn around Jump up high, jump up high, listen to the music and jump up high Clap your hands, clap your hands, listen to the music and clap your hands Clap your hands, clap your hands, listen to the music and clap your hands Stamp your feet, stamp your feet, listen to the music and stamp your feet Turn around, turn around, listen to the music and turn around Jump up high, jump up high, listen to the music and jump up high Clap your hands, clap your hands, listen to the music and clap your hands Rhyme was really fun I have shown a lot of actions in it I have shown a lot of actions in English I have shown a lot of actions in English Bye bye Go home, stay safe Go home, stay safe Parade अंड्रोइड मोबाइल पर गूगल प्ले स्टोर से ई-लोट्स आप डाउनलोड करें शुक्षकों अभी भावकों एवं बच्चों से अनुरोध है कि इस ई-लाइब्रेरी का अधिक से अधिक लाब उठाएं और अपनी पढ़ाई जारी रखें आशा करती हूँ बच्चों आज आपको बहुत मज़ा आया होगा और आपने इल्मों से बहुत कुछ सीखा भी होगा तो मिलते हैं अगले एपिसोड में